नौवां पॉइंट, झूठ बोलकर और गलत कमिटमेंट करके लोगों को अपने साथ शामिल करना अपनी कंपनी के अंदर। ये इंडस्ट्री में बहुत ज्यादा चलता है। एक चीज तो बहुत ज्यादा चलती है, अपनी इनकम को झूठ बोल के दिखाना। मेरा हमेशा इस इंडस्ट्री में लड़ाई रही है। मेरा मानना यह है, आपको अपनी जो आमदनी आती है, आपको जो अपनी इनकम आती है, ईमानदारी के साथ जिस दिन आप दिखाना शुरू करेंगे उस दिन लोग आपके ऊपर भरोसा करेंगे। मैं देखता हूं किसी को 1 लाख रुपए का चेक एक बार आया, उसके बाद नहीं आया, अभी 20-30 हजार का आ रहा है, वो आज भी स्टेज पे खड़ा होकर बोलता है मेरा 1 लाख रुपए का पे आउट आया। इससे बड़ा झूठ क्या हो सकता है? और उसके मन में डर चल रहा है किसी ने मांग लिया तो क्या दिखाऊंगा। अगर किसी ने मांग लिया फिर वो बताता हाईएस्ट था जी, इस वजह से मैंने बोल दिया, टोटल इनकम बताने पे आ जाता है। अरे भैया 1 लाख रुपए आया आपको, बहुत अच्छी बात है, आज 20,000 आ रहा है तो उसको बताइए, वो भी सीखेगा, कल को उसका बिजनेस भी तो अप डाउन होगा। अगर आप ये बता रहे हैं सर मेरा 1 लाख का भी आया था, आज 20,000 का आ रहा है, कल को उसका 1 लाख आएगा, उसका 20,000 आएगा, तो उसके माइंड में आएगा मेरे अपलाइन टिका हुआ था, मेरे अपलाइन का भी 20,000 हुआ था, मुझे कोई टेंशन नहीं है। लेकिन इस इंडस्ट्री में जब लोग झूठ बोलते हैं तब लोग फंसते हैं उनके साथ, और बाद में जब उनको रियलिटी पता लगती है, सच्चाई पता लगती है, वो कान पकड़ लेते हैं कि झूठे इंसानों के साथ हमें काम नहीं करना। नेटवर्क बिजनेस में सब लोग झूठ बोलते हैं अपनी इनकम को लेकर। तो मेरा मानना यह है, झूठ बोल के, गलत कमिटमेंट करके अपने साथ लोगों को नहीं जोड़ना है, क्योंकि झूठ हमेशा झूठ ही रहता है। झूठ बोल के कुछ समय के लिए, कुछ टाइम के लिए हो सकता है दोस्त आप अपना चेक बना लें, एक रैंक को आप अचीव कर लें, लेकिन रेगुलर झूठ बोल के आप इस बिजनेस में बहुत बड़ा काम नहीं कर सकते। और जिस दिन आपकी टीम को आपका झूठ पता लगता है वो टीम छोड़ देती है, वो लीडर आपका साथ छोड़ देता है, क्योंकि उसको एक ही चीज समझ में आता है, मुझे झूठ बोल के या गलत कमिटमेंट करके जोड़ा। कई लोग क्या करते हैं, आप हमारे साथ आ जाओ, आपको कुछ नहीं करना, आपकी एक टीम, आपकी दो टीम, हम आपके नीचे लोग डाल के देंगे। अब वो व्यक्ति आ जाता है, वो काम करना शुरू कर देता है। अब आप तो ये चाहते थे बस आ जाए कैसे भी करके, अब आप कहते हो सर आप लिस्ट बनाइए, आप काम कीजिए। अरे भाई उसकी गलती थोड़ी, आप तो उसको कह के लेके आए थे आपको कुछ नहीं करना, आपकी मैं हेल्प करूंगा, मैं आपके नीचे टीम बना के दूंगा। अब आप अपनी बात से कैसे मुकर सकते हैं? ये होता है फेक कमिटमेंट, ये होता है गलत कमिटमेंट। उसको सच बात बता के लेके आइए, सर लिस्ट बनाइए, मैं आपके साथ मेहनत करने के लिए तैयार हूं, कंपनी के सिस्टम को फॉलो कीजिए, मीटिंग ट्रेनिंग कराइए लोगों की, टीम अपने आप बनेगी, उसके लिए मैं आपकी हेल्प करने के लिए तैयार हूं। लेकिन अपने छोटे लालच के कारण हम क्या करते हैं, लोगों से फेक कमिटमेंट करते हैं, लोगों को झूठ बोल के, लोगों को गलत बोल के अपने साथ ज्वाइन करा लेते हैं। एक बार तो चेक बन जाता है, यही लोग बताते रहते हैं मेरा हाईएस्ट चेक, मेरा हाईएस्ट चेक, मेरा हाईएस्ट चेक ये था। ये हाईएस्ट चेक वाले पता कौन से होते हैं? यही होते हैं जो झूठ बोल के लोगों को जोड़ते हैं, जो शॉर्ट टर्म बिजनेस, बस कैसे भी करके इस महीने बिजनेस निकल जाए, और उसमें कंपनी की भी इन्वॉल्वमेंट होती है। कंपनी भी कुछ इस तरीके की ऑफर, इस तरीके की स्कीम निकालती है जिससे हमारा टर्नओवर बढ़ जाए और लीडर्स के चेक बढ़ जाएं। और वो एक बार तो लीडर्स के चेक बढ़ जाते हैं, वो बेचारे लीडर पिछले 1 साल से, 1.5 साल से, 2 साल से यही बता रहे हैं मेरा हाईएस्ट पे आउट इतना था, हाईएस्ट पे आउट, वहां तक आज तक नहीं पहुंच पाए, 1 साल निकल गया, 1.5 साल निकल गया।
तो ये झूठ बोलना, ये गलत कमिटमेंट करना आपको वीकेंड में बिल्कुल नहीं करना है। वीकेंड में अगर आपका 10,000 का चेक आता है, प्राउड से दिखाइए मेरा 10,000 का चेक आया। 20,000 का आया, प्राउड से दिखाइए मेरा 20,000 का आता है। 20,000 के बाद अगर 5,000 का आता है, प्राउड से दिखाइए मेरा 5,000 का आता है। मेरा मानना यही है, और ये बात मैं विशेषकर इस मीटिंग में, इस वीडियो के माध्यम से आपको बताना चाहूंगा कि जब आपके छोटे चेक आते हैं ना, शुरुआत में आपको अच्छे नहीं लगते हैं, लेकिन जब उस छोटे चेक से धीरे धीरे करके एक बड़ी इनकम पे आप पहुंचते हैं, और जब आपकी बहुत बड़ी टीम होती है, एक मीटिंग सेमिनार में अपनी टीम की काउंसलिंग के लिए आप बैठे होते हैं, कुछ लीडर आपके पास आते हैं और वो लीडर कहते हैं सर बड़ी समस्या आ रही है, बड़ी दिक्कत आ रही है सर, बहुत छोटे छोटे चेक बन रहे हैं। उस टाइम अपने पे आउट्स, अपनी स्टेटमेंट, अपनी फाइल खोल के आप उनको दिखाते हैं, देखिए सर आज मेरा 2 लाख, 3 लाख, 4 लाख का पे आउट आ रहा है, लेकिन जब आपकी पोजीशन पे था सर ये 200 रुपये का, 500 रुपये का, 1000 रुपये का, 1500 रुपये का, सर ये छोटे छोटे चेक मेरे भी आते थे। उस टाइम इन छोटे चेक को आप प्राउडली दिखाओगे और उसको बिलीव होगा कि बिल्कुल सही बात है, आज इनके छोटे आ रहे हैं, फिर बाद में इनके बड़े हुए, तो मैं भी अगर लगातार काम करूंगा तो एक दिन मेरे चेक भी बड़े होंगे। आपका चेक 1 लाख रुपए का आया, फिर आपका चेक 20,000 पे गिर गया, आप छुपा रहे हो, आप झूठ बोल रहे हो कि मेरा 1 लाख रुपए का पे आउट आ रहा है रेगुलर। अब आपकी टीम में कोई व्यक्ति है जिसका 70,000 का पे आउट आया, अभी उसका 15,000 का आना शुरू हो गया, अब वो नेगेटिव हो रहा है। वो कहता है सर 70,000 का था, 15,000 का था। आप बोल ही नहीं पाओगे, आप उसको समझा ही नहीं पाओगे। क्यों? क्योंकि आपने उससे झूठ बोल रखा है कि मेरा खुद का 1 लाख आता है। लेकिन अगर आपका 1 लाख गया और आपका 20,000 गया और आप ईमानदारी से बता रहे हो, तो जब उसका 70,000 से 15,000 पे जाएगा तो आप उसके कंधे पे हाथ रख के कह सकते हो आज तेरा 15,000 का है, मेरा भी 1 लाख से एक दिन 20,000 आया था, ये देख, और वहां से मैंने दोबारा से बिजनेस को खड़ा किया। ये प्रोसेस है, बिजनेस अप डाउन होगा, ये प्रोसेस है। फिक्स इनकम आ ही नहीं सकती डायरेक्ट सेलिंग में, कभी कम होगी कभी ज्यादा होगी। तो झूठ बोलकर गलत कमिटमेंट करके वीकेंड के अंदर हमें किसी भी व्यक्ति को ज्वाइन नहीं कराना है। ये आप अपने दिल और अपने दिमाग में इस शब्द को नोट करें। वीकेंड 100% एथिकल कंपनी है। आज तक हमने पिछले 13 महीने से कोई गलत काम नहीं किया है और भविष्य में कभी भी वीकेंड कोई भी गलत काम नहीं करेगी, चाहे वो लीडर के खरीद फरोख्त का काम हो, चाहे वो लीडर को एमजी देने का काम हो, चाहे वो किसी बाहर वाले लीडर को बीच में एंट्री देने का काम हो, चाहे लोगों को जबरदस्ती बिजनेस कराने का काम हो। जो चीजें नेटवर्क बिजनेस के लिए नेगेटिविटी की तरफ लेके जाती है नेटवर्क बिजनेस को, जो चीजें लोगों को बर्बाद करती हैं, ऐसा कोई भी काम वीकेंड के अंदर नहीं होगा। 13 महीने से हमने नहीं किया है, आगे भी हम नहीं करेंगे। तो झूठ बोलकर गलत कमिटमेंट करके जो लोग लोगों को जोड़ते हैं उनका बिजनेस बहुत बड़ा नहीं होता, और थोड़ा बहुत अगर बड़ा हो जाता है तो बाद में वो जमीन पे आ जाते हैं और उसके बाद फेस वैल्यू अलग से खराब होती है। और